Hello students, this is Raj Yadav and welcome to Chalaak study YouTube channel. तो स्टूडेंट्स, हम लोग यहाँ पर NCERT class 7 का history यहाँ पर कवर कर रहे हैं और पिछली क्लास में हम लोगों ने class 7 का Chapter 1 कंप्लीट किया है। तो आज के इस वीडियो में हम, अ, history NCERT chapter 2 जो है class 7 का यहाँ पर हम पढ़ने वाले हैं। तो आइए अपने वीडियो को हम लोग स्टार्ट करते हैं। ठीक है, तो आज Chapter 2 हम लोग पढ़ने वाले हैं। आज के चैप्टर का नाम है naye raja और unke rajya। तो यहाँ पर दिया गया है कि 7वीं शताब्दी के बाद कई राजवंशों का उदय हुआ। ठीक है, जो 7वीं सदी यानी कि इस, अ, class 7 के चैप्टर में हम लोग 7वीं सदी से लेकर के 1750 तक की, अ, कहानी हम लोग यहाँ पर पढ़ेंगे कि भारत का history इस समय के दौरान कैसा रहा। ठीक है, तो 7वीं शताब्दी के बाद कई राजवंशों का उदय हुआ। मानचित्र 1 में उपमहाद्वीप के विभिन्न हिस्सों में 7वीं से 12वीं शताब्दी के बीच शासन करने वाले प्रमुख राजवंशों को दिखलाया गया है। मानचित्र 1 में क्या किया गया है कि 7वीं से लेकर के 12वीं सदी तक यानी 700 से लेकर जो 1200 के बीच शासन करने वाले प्रमुख राजवंशों को इसमें दिखाया गया है। तो एक चीज़ मैं ये बता दूं कि जैसे कि यहाँ 7वीं शताब्दी की बात की गई है, है ना, तो 7वीं शताब्दी किस कालखंड को कहेंगे? 7वीं शताब्दी कहेंगे सन 601 से जो समय पीरियड जो स्टार्ट होगा वहाँ से लेकर के 700 के अंदर, है ना, इन 100 साल के अंदर का समय 7वीं शताब्दी कहलाता है। तो ये उन स्टूडेंट्स के लिए है जो अभी नए-नए जुड़े हैं और जिनको कालक्रम के बारे में उतनी जानकारी नहीं है उनके लिए है। ठीक है, तो सन 601 से लेकर के सन 700 के बीच के पीरियड को क्या कहेंगे? 7वीं शताब्दी कहेंगे। तो ऐसे राजवंशों को यहाँ पर दिखलाया गया है जो सातवीं, सातवीं से 12वीं शताब्दी के बीच शासन कर, करते थे। तो इस मानचित्र में इस तरह के राजवंशों को दिखाया गया है। आप यहाँ पर स्पष्ट देख सकते हैं। यहाँ पर जैसे कि ये जो है इस घेरे के अंदर जो ग्रीन ग्रीन दिखाया गया वहाँ पर चाहमान वंश है यानी कि चौहान वंश, फिर है परमार, चंदेल, इन सब राजवंशों को यहाँ दिखाया गया है जो इम्पोर्टेंट राजवंश हैं। ठीक है, यहाँ पर राष्ट्रकूट हैं जो महाराष्ट्र वाले एरिया में जो शासन करते थे। इसके अलावा यहाँ पर चोल, चेर, ठीक है, यहाँ पांड्यन और कलिंग, कलिंग यहाँ पर दिखाया गया है जो अभी के उड़ीसा का जो क्षेत्र है। ठीक है, तो इन सभी राजवंशों को इस मैप में दिखाया गया है, आप लोग देख लीजिएगा। तो मैप के बारे में यहाँ बताया गया है कि गुर्जर प्रतिहार, राष्ट्रकूट, पाल, चोल और चाहमान के स्थान का निर्धारण कीजिए। क्या आप आज उनके राज्यों की पहचान कर सकते हैं? ठीक है, तो इस मैप को अच्छे से अवलोकन कर लीजिएगा। बहुत ज़्यादा आपको इस मैप को बिल्कुल याद करने की ज़रूरत नहीं है, पर एक बेसिक रूप से इस मैप को देख करके आप इसको अपने दिमाग में बैठा सकते हैं। इनसे भी कई क्वेश्चन, छोटे-छोटे क्वेश्चन बन जाते हैं। अब है नए नए राजवंशों का उदय। ठीक है, तो सातवीं सदी आते आते उपमहाद्वीप के विभिन्न भागों में बड़े भूमि स्वामी और योद्धा सरदार अस्तित्व में आ चुके थे। राजा लोग प्रायः उन्हें अपना मातहत या सामंत के रूप में मान्यता देते थे। उनसे उम्मीद की जाती थी कि वे राजा या स्वामी के लिए उपहार लाएं, उनके दरबार में हाजिर लगाएं और उनसे सैन्य सहायता प्रदान करें और उन्हें सैन्य सहायता प्रदान करें। अधिक सत्ता और संपदा हासिल करने पर सामंत अपने आप को महासामंत, महामंडलेश्वर यानी कि पूरे मंडल का महान स्वामी इत्यादि घोषित कर लेते थे। तो जो सामंत होते थे, जब वे अधिक शक्तिशाली हो जाते थे तो वे अपने आप को महासामंत या महामंडलेश्वर कहलाने लगते थे। इससे पिछले चैप्टर में भी और क्लास सिक्स में भी हम लोगों ने पढ़ा था कि इस तरह सामंत जैसे जो भी लोग थे, जब वो शक्तिशाली हो जाते थे तो कई बार राजा से बगावत भी कर देते थे। इस तरह का एक उदाहरण दक्कन में राष्ट्रकूटों का था। शुरुआत में वे कर्नाटक के चालुक्य राजाओं के अधीनस्थ थे, ठीक है, लेकिन आठवीं शताब्दी के मध्य में एक राष्ट्रकूट प्रधान जो दंती दुर्ग है, उन्होंने अपने चालुक्य स्वामी की अधीनता से इनकार कर दिया, उसे हराया और हिरण्यगर्भ नामक एक अनुष्ठान किया। तो हिरण्यगर्भ का शाब्दिक अर्थ क्या है? सोने का गर्भ। ठीक है, हिरण्यगर्भ का अर्थ होता है सोने का गर्भ। ये एक अनुष्ठान है हिरण्यगर्भ। और ये कौन सा अनुष्ठान है? जब यह अनुष्ठान ब्राह्मणों की सहायता से संपन्न किया जाता था तो यह माना जाता था कि इससे याजक जन्मना क्षत्रिय न होते हुए भी क्षत्रिय के रूप में दोबारा क्षत्रियत्व प्राप्त कर लेता था। तो इस अनुष्ठान से यह होता था कि जो राजा क्षत्रिय नहीं होते थे तो वो इस अनुष्ठान के जरिए क्षत्रिय बन जाते थे। ठीक है, वो ऐसी मान्यता थी। तो इससे कई बार सी टेट में आपके सी टी टी में इस तरह के क्वेश्चन आ चुके हैं कि जो हिरण्यगर्भ है वो क्या है। तो ये एक अनुष्ठान है जिससे जो राजा क्षत्रिय नहीं होते थे वो क्षत्रित्व प्राप्त कर लेते थे। तो इसको नोट कर लीजिएगा। कुछ अन्य उदाहरणों में उद्यमी परिवार के पुरुषों ने अपनी रा, राजशाही कायम करने के लिए सैन्य कौशल का इस्तेमाल किया। मिसाल के तौर पर कदम्ब, मयूर शर्मण और गुर्जर प्रतिहार हरिश्चंद्र ब्राह्मण थे, जिन्होंने अपने परंपरागत पेशे को छोड़कर शस्त्र को अपना लिया और क्रमशः कर्नाटक और राजस्थान में अपने राज्य सफलतापूर्वक स्थापित किए। अब यहाँ पर एक चित्र यहाँ पर दिया गया है, एलोरा की गुफा पंद्रह, यानी कि गुफा नंबर पंद्रह। तो कई सारी गुफाएं हैं वहाँ पर जिनको अलग-अलग नंबरों से वहाँ डिवाइड किया गया है और नामित किया गया है। तो एलोरा की गुफा पंद्रह का भित्ति चित्र जिसमें विष्णु को नरसिंह अर्थात पुरुष सिंह के रूप में दिखलाया गया है, यह राष्ट्रकूट काल की कृति है। तो राष्ट्रकूट काल की एक कृति है, यहाँ पर भगवान नरसिंह को यहाँ पर दिखाया गया है।
अब है राज्यों में प्रशासन। राज्यों में प्रशासन, इन नए राजाओं में से कईयों ने महाराजाधिराज यानी कि राजाओं के राजा, त्रिभुवन चक्रवर्तीन यानी कि भू, तीन भुवनों का स्वामी और इसी तरह की अन्य भारी भरकम उपाधियां धारण की। लेकिन इस तरह के दावों के बावजूद वे अपने सामंतों और साथ ही साथ किसान, व्यापारी तथा ब्राह्मणों के संगठनों के साथ अपनी सत्ता की साझेदारी करते थे। फिर इन सभी राज्यों में उत्पादकों अर्थात किसानों, पशुपालकों, कारीगरों से संसाधन इकट्ठे किए जाते थे। इनको अक्सर अपने उत्पादों का एक हिस्सा त्यागने के लिए मनाया जाता था, मनाया या बाध्य किया जाता था। ठीक है, या तो मनाया जाता था या तो मजबूर किया जाता था कि वे अपने उत्पादों से एक हिस्सा इन्हें दें, यानी कि शासकों को। कभी-कभी इस हिस्से को लगान मानकर वसूला जाता था क्योंकि प्राप्त करने वाला भूमि स्वामी होने का दावा करता था। राजस्व व्यापारियों से भी लिया जाता था, तो व्यापारियों से भी कर या राजस्व उस समय वसूला जाता था। अब है 400 कर, तो ये 400 कर क्या है इसके बारे में पढ़ते हैं। तमिलनाडु में शासन करने वाले चोल वंशों के अभिलेखों में विभिन्न किस्म के करों के लिए 400 से ज़्यादा सूचक शब्द मिलते हैं। करों के लिए 400 से भी ज़्यादा सूचक शब्द मिलते हैं। सबसे अधिक उल्लिखित कर है वेट्टी। वेट्टी एक कर है जो सबसे इंपॉर्टेंट या वो सबसे उल्लिखित है, ठीक है, सब फेमस है, जो नकद की बजाय जबरन श्रम के रूप में लिया जाता था। वो उस वेट्टी में क्या किया जाता था, श्रम के रूप में कर लिया जाता था, यानी कर के रूप में सबको श्रम करना पड़ता था, नकद नहीं देना पड़ता था, यानी जबरन श्रम और कदमाई यानी कि भू राजस्व थे। मकान पर छाजन डालने पर लगने वाला कर, खजूर या ताड़ के पेड़ पर चढ़ने के लिए सीढ़ी के इस्तेमाल पर लगने वाला कर, पारिवारिक संपत्ति का उत्तराधिकारी हासिल करने के लिए लगने वाला कर इत्यादि का भी उल्लेख मिलता है। तो इस तरह के कर उस टाइम मौजूद थे। ये संसाधन राजा की व्यवस्था का वित्तीय आधार बनते थे, साथ ही मंदिरों और दुर्गों के निर्माण में भी इस्तेमाल होते थे। संसाधन उन युद्धों को लड़ने में भी इस्तेमाल होते थे जिन जिनसे लूट की शक्ल में धन मिलने की तथा जमीन और व्यापारिक मार्गों के प्रयोग की संभावनाएं बनती थी। राजस्व वसूली के लिए पदाधिकारियों की नियुक्ति सामान्यतः प्रभावशाली परिवारों के बीच से ही की जाती थी और प्रायः वंशानुगत होती थी। सेना में भी ऐसा होता था, तो सेना के पद भी वंशानुगत थे, यानी कि जो सेना में जो व्यक्ति सैनिक होता था उसका पुत्र भी सैनिक बनता था। कई बार राजा के निकट संबंधी ही इन ओहदों पर होते थे, तो जो बड़े बड़े ओहदे थे उसमें राजा के सगे सगे संबंधी ही भर्ती हुआ करते थे। अब है प्रशस्तियाँ और भूमि अनुदान। तो इससे पहले के कक्षा में यानी कि क्लास सिक्स में प्रशस्ति हम पढ़ चुके हैं। प्रशस्ति क्या होता है, यानी कि किसी की प्रशंसा में जो उसकी प्रशंसा की जाती है, है ना, लिखित रूप में, वही प्रशस्तियाँ हैं। प्रशस्त यहाँ दिया गया है कि प्रशस्तियों में ऐसे ब्यौरे होते हैं जो शब्दशः सत्य नहीं भी हो सकते हैं, यानी कि सत्य ना होते हुए भी जो उनके दरबारी कवि होते थे वो लोग राजा के प्रशस्ति में बहुत सारी ऐसी बातें लिख दिया करते थे जो कि सच भी नहीं होते थे, उनकी महानता बताने के लिए। लेकिन ये प्रशस्तियाँ हमें बताती हैं कि शासक खुद को कैसा दर्शाना चाहते थे।
मिसाल के लिए सूरवीर विजयी योद्धा के रूप में, है ना, ये ये विद्वान ब्राह्मणों द्वारा रची गई थी जो अक्सर प्रशासन में मदद करते थे। अब है नागभट्ट की उपलब्धियाँ। कई शासकों के प्रश-, ने प्रशस्तियों में अपनी उपलब्धियों को बखान किया है। आपने पिछले साल गुप्त शासक समुद्रगुप्त की प्रशस्ति के बारे में पढ़ा है, तो क्लास सिक्स के NCERT में हम लोगों ने समुद्रगुप्त के बारे में पढ़ा है। संस्कृत में लिखी गई ग्वालियर मध्य प्रदेश में पाई गई एक प्रशस्ति में प्रतिहार नरेश नागभट्ट के कामों का वर्णन इस प्रकार किया गया है। तो नागभट्ट का के कामों का वर्णन कुछ इस तरह किया गया है कि आंध्र, सैंधव, सिंध, विदर्भ यानी कि महाराष्ट्र का एक हिस्सा और कलिंग यानी कि उड़ीसा का एक हिस्सा के राजा उनके आगे तभी धराशायी हो गए जब वे राजकुमार थे। उन्होंने कन्नौज के शासक चक्रयुद्ध को विजित किया। उन्होंने वंग यानी कि बंगाल का हिस्सा, अनर्त यानी गुजरात का हिस्सा, मालवा मध्य प्रदेश का हिस्सा, किरात वनवासी, तुरुष्क यानी तुर्क, वत्स मत्स्य ये दोनों उत्तर भारत के राज्य थे। इन राजाओं को पराजित किया था। किसने? किसने पराजित किया था? प्रतिहार नरेश नागभट्ट ने। तो इनका बखान इनके कुछ इस तरह से किया गया है। अब है राजा लोग प्रायः ब्राह्मणों को भूमि अनुदान से पुरस्कृत करते थे। ये ताम्रपत्रों पर अभिलिख होते थे, तो भूमि पाने वालों को, जो भूमि पाने वालों को दे दिया जाता था। तो राजा के द्वारा जो ब्राह्मणों को भूमि दान में दिया जाता था उसका ये कुछ प्रमाण के रूप में इस तरह ताम्रपत्र उन्हें दिया जाता था जिस पर वो सब चीज़ लिखी होती थी जो उन्हें दान में दिया जाता था। चित्र दो, यह थोड़ा संस्कृत और थोड़ा तमिल में लिखा हुआ ताम्रपत्रों का एक संग्रह है जिसमें नौवीं सदी के में एक शासक के द्वारा दिए गए भूमि अनुदान का उल्लेख है। जिन कड़ियों से ये पत्र जुड़े हैं उस पर राजसी मुहर लगी है और जो यह बतलाते हैं कि यह एक प्रमाणिक दस्तावेज है। तो प्रमाणिक दस्तावेज होने के प्रूफ के लिए उसमें सील मुहर लगे होते थे राजसी परिवार के। भूमि के साथ क्या-क्या दिया जाता था? यह चोलों के द्वारा दिए गए भूमि अनुदान के तमिल भाग का एक अंश है। ठीक है, हमने मिट्टी की मेड़े बनाकर साथ ही कांटेदार झाड़ियां लगाकर भूमि की सीमाओं को चिन्हित कर दिया है। इस भूमि पर ये चीजें हैं। क्या-क्या चीजें हैं? फलदार वृक्ष, पानी, भूमि, बगीचे और फलोद्यान, पेड़, कुएं, खुली जगह, चारागाह, एक गांव, बाम्बी, चबूतरे, नहरें, खाइयाँ, नदियाँ, दलदली जमीन, हौज, अन्नागार, मछलियों के तालाब, मधुमक्खियों के छत्ते और गहरी झीलें। जिससे यह भूमि, जिसे यह भूमि मिलती है वह इससे, इससे कर वसूल सकता है। वह न्यायाधिकारियों तथा जुर्माने के तौर पर लगाए गए कर, लगाए गए कर वसूल सकता है। पान के पत्तों पर लगने वाला कर, बुने हुए कपड़ों पर लगने वाला कर, ठीक है, इसके अलावा साथ ही वाहनों पर लगने वाला कर वसूल सकता है। वह पक्की ईंटों के ऊपर ऊपरी माले पर बड़े कमरे बनवा सकता है, बड़े और छोटे कुएं खुदवा सकता है, पेड़ और कांटेदार झाड़ियाँ लगवा सकता है, जरूरी हो तो सिंचाई के लिए नहर बनवा सकता है। उसे यह सुनिश्चित करना चाहिए कि पानी बर्बाद ना हो और तटबंधों का निर्माण हो। तो इस तरह के ताम्रपत्र में इस तरह की बातें लिखी हुई होती हैं जिनको भूमि दान में दिया जाता है, वो ये सभी चीज़ें अपनी भूमि में कर सकते हैं।
अब है बारहवीं शताब्दी में एक वृहद संस्कृत काव्य की रचना भी रचा गया, जिसमें कश्मीर पर शासन करने वाले राजाओं का इतिहास दर्ज है। इसे कल्हड़ नाम के एक रचनाकार द्वारा रचा गया। तो कल्हड़ एक प्रमुख रचनाकार थे उस समय के। कल्हड़ ने अपने वृतांत लिखने के लिए शिलालेखों, दस्तावेजों, प्रत्यक्षदर्शियों के वर्णनों और पहले के इतिहास समेत अनेक तरह के स्रोतों का इस्तेमाल किया है। प्रशस्तियों के लेखकों ने भिन्न प्रशस्तियों के लेखकों से भिन्न वह अक्सर शासकों और उनकी नीतियों के बारे में आलोचनात्मक रूप दिखलाता था, इसलिए बारहवीं सदी के लिए यह असाधारण ग्रंथ था। तो कल्हड़ क्या करते थे, जहाँ ज़्यादातर जो चारण कवि होते थे वो लोग राजा का बखान करते थे और कभी-कभी अतिशयोक्तिपूर्ण बातें लिख दिया करते थे जो कि राजा ने की भी नहीं होती थी। लेकिन ये कल्हड़ उससे ठीक उल्टा करते थे, वे ये राजाओं की आलोचना आलोचनात्मक बातों को अपने काव्य में लिखा करते थे। अब है धन के लिए युद्ध। धन के लिए युद्ध। आपने यह गौर किया होगा कि इनमें से प्रत्येक शासक राजवंश का आधार कोई क्षेत्र विशेष था। वे दूसरे क्षेत्रों पर भी नियंत्रण करने का प्रयास करते रहते थे। एक विशेष रूप में वांछनीय क्षेत्र था गंगा घाटी में कन्नौज नगर। तो ये कन्नौज बहुत प्रसिद्ध जगह था उस समय के लिए और बहुत प्रतिष्ठित और महत्वपूर्ण एरिया जो था, तो उसके लिए बहुत सारी लड़ाइयाँ होती थी। ठीक है, राष्ट्रकूट और पाल वंशों के शासक सदियों तक कन्नौज के ऊपर नियंत्रण को लेकर आपस में लड़ते रहे। तो राष्ट्रकूट और जो पाल शासक हैं, है ना, वे हमें बहुत पहले से कन्नौज के ऊपर अधिकार करने के लिए लड़ते रहे। चूंकि इस लंबी लड़ाई में तीन पक्ष थे, इसलिए इतिहासकारों ने प्रायः इसकी चर्चा त्रिपक्षीय संघर्ष के रूप में की है। तो त्रिपक्षीय संघर्ष में कौन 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 थे? राष्ट्रकूट, पाल, ठीक है, यहाँ राष्ट्रकूट है, यहाँ पाल है, और एक है गुर्जर प्रतिहार। ये तीनों राजवंश जो है इस त्रिपक्षीय संघर्ष में, इसको त्रिपक्षीय संघर्ष के नाम से जाना जाता है। इससे भी प्रश्न बनते हैं, तो इसको भी अच्छे से पढ़िएगा और नोट करिएगा। जैसा कि हम देखेंगे पृष्ठ बासठ से छियासठ शासकों ने बड़ी मंदिरों का निर्माण करवाकर भी अपनी सत्ता और संसाधनों का प्रदर्शन करने का प्रयास किया। इसलिए जब वे एक दूसरे के राज्यों पर आक्रमण करते थे तो मंदिरों को भी अपना निशाना बनाते थे, जो कभी-कभी बहुत अधिक संपन्न होते थे। ठीक है, मंदिरें। आप अध्याय पाँच में इसके बारे में और पढ़ोगे। अफगानिस्तान के गजनी का सुल्तान महमूद, जो महमूद गजनवी था, जो गजनी, ऐसे शासकों में से सबसे प्रसिद्ध है। उसने नौ सौ संतानवे से लेकर एक हज़ार तीस तक शासन किया और अपने नियंत्रण का विस्तार मध्य एशिया के भागों, ईरान और उपमहाद्वीप के उत्तर पश्चिमी हिस्से तक किया। तो उपमहाद्वीप का मतलब है जो भारतीय उपमहाद्वीप, जो हमारा देश है, उसके उत्तर पश्चिमी हिस्से तक किया। वह लगभग हर साल उपमहाद्वीप पर हमला करता था। वह कई बार लगातार हमारे उपमहाद्वीप पर हमला कर चुका था और लगभग हर साल हमला करता था। उसका निशाना थे संपन्न मंदिर, जिसमें गुजरात का सोमनाथ मंदिर भी शामिल था। महमूद जो धन उठा ले गया, उसका बहुत बड़ा हिस्सा गजनी में एक वैभवशाली राजधानी के निर्माण में खर्च हुआ। तो वो लगभग हर साल यहाँ आक्रमण करता था और सोमनाथ मंदिर में उसने कई बार आक्रमण किए थे।
अब है सुल्तान महमूद अपने द्वारा जीते गए लोगों के बारे में भी कई बातें जानना चाहता था। उसने अल बिरूनी नामक एक विद्वान को, एक विद्वान को इस उपमहाद्वीप का लेखा जोखा लिखने का काम सौंपा। तो अल बरूनी, ठीक है, अल बरूनी को महमूद जो गजनी था, महमूद गजनी, उसने अल बरूनी को काम सौंपा था कि उस, इस उपमहाद्वीप यानी भारतीय उपमहाद्वीप के का लेखा जोखा इकट्ठा करे या लिखे। अरबी में लिखी गई उसकी कृति किताब अल हिंद, तो उसकी किताब का क्या नाम था? अल बरूनी की किताब का नाम था अल हिंद। आज भी इतिहासकारों के लिए एक महत्वपूर्ण स्रोत है। अल बरूनी ने इसे तैयार करने के लिए संस्कृत के विद्वानों से परामर्श लिया था। युद्ध करने वाले दूसरे राजाओं में चाहमान भी थे। चाहमान या आप चौहान कह सकते हैं, जो बाद में चौहान के रूप में जाने गए। वे दिल्ली और अजमेर के आसपास के क्षेत्र पर शासन करते थे। उन्होंने पश्चिमी, पश्चिम और पूर्व की ओर अपने नियंत्रण क्षेत्र का विस्तार करना चाहा, जहां उन्हें गुजरात के चालुक्यों, चालुक्यों और पश्चिमी उत्तर प्रदेश के गहड़वालों से टक्कर लेनी पड़ी। ठीक है, चाहमानों का सबसे प्रसिद्ध शासक था पृथ्वीराज तृतीय। तो पृथ्वीराज चौहान का नाम आप लोगों ने सुना होगा, तो ये वही है पृथ्वीराज तृतीय जो है। ठीक है, पृथ्वीराज तृतीय जिसे सुल्तान मोहम्मद गौरी नामक अफगान शासक को उन्नीस सौ इक्यानवे में हराया था। तो जो पृथ्वीराज चौहान थे उन्होंने जो मोहम्मद गौरी है उसको ग्यारह सौ इक्यानवे में हराया था, लेकिन दूसरे ही साल ग्यारह सौ बयानवे में उसके हाथों हार गए। ठीक है, ग्यारह सौ इक्यानवे में उनकी युद्ध, उनका युद्ध हुआ था मोहम्मद गौरी से, जिसमें उन्होंने विजय प्राप्त की, और ठीक ग्यारह सौ बयानवे में फिर से युद्ध हुआ जिसमें वे हार गए थे, ये बताया गया है इसमें। अब है चोल राज्य नज़दीकी से एक नज़र। तो यहाँ चोल राज्य के बारे में एक नक्शा दिया गया है, आप यहाँ पर ये देखिए चोल राज्य यहाँ पर देख सकते हैं। ठीक है, तो उसके बारे में क्या दिया हुआ हुआ है पढ़ लेते हैं। उरैयूर से तंजावुर तक, ये चोल राज्य और उसके पड़ोसी राज्य, उरैयूर से तंजावुर तक। चोल राज्य सत्ता में कैसे आया? कावेरी डेल्टा में मुट्टरियार नाम से प्रसिद्ध एक छोटे से मुखिया परिवार की सत्ता थी। वे कांचीपुरम के पल्लव राजाओं के मातहत थे। ठीक है, क्या थे? मातहत थे। उरैयार के चोलवंशी प्राचीन मुखिया परिवार के विजयालय ने नौवीं शताब्दी के मध्य में मुट्टियारों को हराकर इसे डेल्टा पर, इस डेल्टा पर कब्जा जमाया। उसने वहां तंजावुर शहर और निशुंभ सुदिनी देवी का मंदिर बनवाया। विजयवाल के उत्तराधिकारियों ने पड़ोसी इलाकों को जीत लिया। उसका राज्य अपने क्षेत्रफल तथा शक्ति दोनों रूप में बढ़ता गया। दक्षिण और उत्तर के पांड्यन और पल्लव के इलाकों, इलाके इस राज्य का हिस्सा बना लिए गए। राजराज प्रथम, ठीक है, तो जो राजराज प्रथम है जो सबसे शक्तिशाली चोल शासक माना जाता है। तो सबसे शक्तिशाली चोल शासक किसे माना गया है? राजराज प्रथम को। उसने उन्नीस सौ पचासी में वो राजा बना और इसी ने उसी ने इनमें से ज़्यादातर क्षेत्रों पर अपने नियंत्रण का विस्तार किया। उसने साम्राज्य के प्रशासन का भी पुनर्गठन किया। राजराज के पुत्र, जो राजराज के पुत्र थे, क्या नाम था उनका? राजेंद्र प्रथम, ठीक है, राजराज के पुत्र थे राजेंद्र प्रथम। उसने उनकी नीतियों को जारी रखा और उसने गंगा घाटी, श्रीलंका तथा दक्षिण पूर्व एशिया के देशों पर हमला भी किया। इन अभियानों के लिए उसने एक जल सेना भी बनाई। तो ये था चोल वंश। चोल वंश के बारे में ये डिटेल यहाँ पर दिया गया है, ठीक है। अब है भव्य मंदिर और कांस्य मूर्ति कला। अब भव्य मंदिर और कांस्य मूर्ति कला के बारे में पढ़ेंगे। राजराज और राजेंद्र प्रथम द्वारा बनाए गए तंजावुर और गंगई कोट चोलपुरम के बड़े मंदिर स्थापत्य और मूर्ति कला की दृष्टि से एक चमत्कार हैं, ठीक है। तो स्थापत्य कला क्या होती है? स्थापत्य कला के बारे में हमने पिछले चैप्टर में पढ़ा था कि ये भवन निर्माण कला है, ठीक है। स्थापत्य कला क्या है? भवन निर्माण कला। तो भवन निर्माण कला यानी कि ये मंदिर का जो निर्माण हुआ है वो स्थापत्य कला के अंतर्गत आएगा, ठीक है। तो बड़े बड़े मंदिर स्थापत्य मूर्ति कला की दृष्टि से एक चमत्कार हैं। चोल मंदिर अक्सर अपने आसपास विकसित होने वाली बस्तियों के केंद्र बन गए। ये शिल्प उत्पादन के केंद्र थे। ये मंदिर शासकों और अन्य लोगों द्वारा दी गई भूमि से भी संपन्न हो गए। इस भूमि की उपज उन सारे विशेषज्ञों का निर्वाह करने में खर्च होती थी जो मंदिर के आसपास रहते और उसके लिए काम करते थे, जैसे कि पुरोहित, मालाकार, बावर्ची, मेहतर, इसके अलावा संगीतकार, है ना, संगीतकार, नर्तक इत्यादि। दूसरे शब्दों में मंदिर सिर्फ पूरा पूजा आराधना का स्थान नहीं थे, वे आर्थिक, सामाजिक, सांस्कृतिक जीवन के केंद्र भी थे। मंदिर के साथ जुड़े हुए शिल्प शिल्पों में सबसे विशिष्ट था कांस्य प्रतिमाएं बनाने का काम। चोल कांस्य प्रतिमाएं संसार की सबसे उत्कृष्ट कांस्य प्रतिमाओं में गिनी जाती है। तो पूरी दुनिया के सबसे उत्कृष्ट कांस्य प्रतिमाओं में इनकी गिनती होती है चोल काल की, ठीक है। ज़्यादातर प्रतिमाएं जो देवी देवताओं की ही होती थी, लेकिन कुछ प्रतिमाएं भक्तों की भी बनाई बनाई गई। अब है कृषि और सिंचाई। तो आप देख सकते हैं यहाँ पर दिया गया है चित्र चार, एक चोल कांस्य प्रतिमा कितनी सावधानी के साथ उसे अलंकृत किया गया है, इस पर गौर कीजिए। ऐसी प्रतिमाएं किस तरह बनाई जाती थी यह जानने के लिए अध्याय छः देखिए। तो अध्याय छः में आपको दिखाया बताया जाएगा कि इस तरह की कांस्य प्रतिमाएं किस तरह बनाई जाती थी। अब है कृषि और सिंचाई। चोलों की कठिन उपलब्धियां, चोलों की कई उपलब्धियां कृषि में हुए नए किसानों के माध्यम से संभव हुई। मानचित्र दो देखिए, गौर कीजिए कि कावेरी नदी बंगाल की खाड़ी में मिलने से पहले कई छोटी छोटी शाखाओं में बढ़ जाती थी। ये शाखाएं बार बार पानी उलीचती हैं, जिससे किनारों पर उपजाऊ मिट्टी जमा होती रहती है। शाखाओं का पानी कृषि, विशेषतः चावल की खेती के लिए आवश्यक आर्द्रता भी मुहैया कराती है। हालांकि तमिलनाडु के दूसरे हिस्से में कृषि पहले ही विकसित हो चुकी थी।
पर पाँचवीं या छठी शताब्दी में ही इस इलाके में बड़े पैमाने पर खेती शुरू हो पाई। कुछ इलाकों में जंगलों को साफ किया जाता था और दूसरे इलाकों में ज़मीन को समतल किया जाता था। डेल्टा क्षेत्रों में बाढ़ को रोकने के लिए तटबंध बनाए जाते थे और पानी को खेतों तक ले जाने के लिए नहरों का निर्माण होता था। नहरों का निर्माण होता था। कई क्षेत्रों में एक साल में दो फसलें उगाई जाती थी। तो इस तरह वहाँ की कृषि व्यवस्था और सिंचाई व्यवस्था उन्नत थी। यहाँ पर आप देख सकते हैं, यहाँ पर चित्र के बारे में दिया गया है कि नौवीं शताब्दी तमिलनाडु का एक जल द्वार है। ये एक जल द्वार है। हौद से नदी की शाखा में पानी के प्रवाह को इसके जरिए नियंत्रित किया जाता था। इस पानी से खेत सींचे जाते थे। जल द्वार पारंपरिक रूप से एक लकड़ी या धातु बाधा है जो आमतौर पर पानी के स्तर को नियंत्रित और नदियों और नहरों में दर प्रवाहित को दर प्रवाह को संचालित करता है। तो ये एक जल द्वार है। अब है कई जगहों पर फसलों की सिंचाई कृत्रिम रूप से करना जरूरी था। सिंचाई के लिए कई पद्धतियां अपनाई जाती थी। कुछ इलाकों में कुएं खोदे गए, कुछ अन्य जगहों में बारिश के पानी को इकट्ठा करने के लिए विशाल सरोवर बनाए गए। स्मरण रहे कि सिंचाई के काम में योजना की जरूरत होती है, ठीक है, जैसे श्रम और संसाधनों को व्यवस्थित करना, इन कामों की देखरेख करना और यह तय करना कि पानी का बंटवारा कैसे किया जाए। ज़्यादातर नए शासकों साथ साथ ही गांवों में रहने वाले लोगों ने इन गतिविधियों में सक्रिय रूप से दिल, दिलचस्पी दिखाई, यानी कि सभी के सहयोग के बदौलत ये सभी संभव हो पाया। अब है साम्राज्य और प्रशासन। प्रशासन किस प्रकार संगठित था? किसानों की बस्तियां जो उर कहलाती थी, तो उर क्या है? किसानों की बस्तियां हैं। सिंचित खेती के साथ बहुत समृद्ध हो गई थी किसानों की बस्तियां। इस तरह के गांवों के समृद्ध समूह को नाडु कहा जाता था। तो बस्तियां उर कहलाती थी, ठीक है, गांवों का समूह नाडु कहलाता था। ग्राम परिषद और नाडु न्याय करने और कर वसूलने जैसे कई प्रशासकीय कार्य करते थे। वेल्लाल जाति के धनी किसानों को केंद्रीय चोल सरकार की देखरेख में नाडु के कामकाज में अच्छा खासा नियंत्रण हासिल था। उनमें से कई धनी भूस्वामियों को चोल राजाओं ने सम्मान के रूप में मुएदवेलन यानी कि तीन राजाओं को अपनी सेवाएं प्रदान करने वाला वेलन या किसान अरैयार यानी कि प्रधान जैसी उपाधियां दी थी। उन्हें केंद्र में महत्वपूर्ण राजकीय पद भी सौंपे थे। अब भूमि के प्रकार। चोल अभिलेखों में भूमि की विभिन्न कोटियों का उल्लेख मिलता है। वेल्लन वगाई गैर ब्राह्मण किसान स्वामी की भूमि, ब्रह्मदेय यानी ब्राह्मणों को उपहार में दी गई भूमि, शाला भोग यानी किसी विद्यालय के रख रखाव के लिए भूमि, देवदान तिरुनम टुक्कनी यानी कि मंदिर को उपहार में दी गई भूमि और पल्लीचंदम जैन संस्थानों को दी गई भूमि, इन नामों से इनको जाना जाता है। तो एक बार इस पर भी एक दृष्टि डाल लीजिएगा।
ठीक है, हमने देखा कि ब्राह्मणों को समय समय पर भूमि अनुदान या ब्राह्मण देय प्राप्त हुआ। परिणाम स्वरूप कावेरी घाटी और दक्षिण भारत के दूसरे हिस्से में ढेरों ब्राह्मण बस्तियां अस्तित्व में आईं। प्रत्येक ब्रह्मदेय की देखरेख प्रमुख ब्राह्मण भूमि स्वामी की एक सभा द्वारा की जाती थी। ये सभाएं बहुत कुशलतापूर्वक काम करती थी। इनके निर्णय शिलालेखों में प्रायः मंदिरों की पत्थर की दीवारों पर ब्यौरेवार दर्ज किए जाते थे। नगरम के नाम से ज्ञात व्यापारियों के संघ भी अक्सर शहरों में प्रशासनिक कार्य संपादित करते थे। तो नगरम क्या है? व्यापारियों के संघ है, ठीक है, व्यापारियों के संघ को नगरम के नाम से जाना जाता है। अब है तमिलनाडु के चिंगलपुट जिले के उत्तर मेरूर से प्राप्त अभिलेखों में इस बात का सविस्तार वर्णन है कि ब्राह्मणों की सभा का संगठन कैसा था। सिंचाई के कामकाज, बाग बगीचे, मंदिरों इत्यादि की देखरेख के लिए सभा में विभिन्न समितियां होती थी। इनमें सदस्यता के लिए जो लोग योग्य होते थे उनके नाम तालपत्र के छोटे टिकटों पर लिखे जाते थे और मिट्टी के बर्तन रख दिए जाते थे, और जिस छोटे लकड़ी को हर समिति के लिए एक के बाद एक टिकट निकालने के लिए कहा जाता था। अब है अभिलेख और लिखित सामग्रियां। उत्तर मेरू अभिलेख के अनुसार सभा की सदस्यता, तो उत्तर मेरू अभिलेख जो है उसके अनुसार सभा की सदस्यता कैसी होती थी। सभा की सदस्यता के लिए इच्छुक लोगों की ए, को ऐसी भूमि का स्वामी होना चाहिए जहां भू राजस्व वसूला जाता है। तो ऐसे भूमि का स्वामी होना चाहिए जहां से भू राजस्व वसूला जाता हो। उनके पास अपना घर होना चाहिए, उनकी उम्र 35 से 70 के बीच होनी चाहिए, उन्हें वेदों का ज्ञान होना चाहिए, उन्हें प्रशासनिक मामलों की अच्छी जानकारी होनी चाहिए और ईमानदार होना चाहिए। यदि कोई पिछले सालों में किसी समिति का सदस्य रहा है तो वह किसी और समिति का सदस्य नहीं बन सकता। जिसमें अपने या अपने संबंधियों के खाते जमा नहीं कराए हैं वह चुनाव नहीं लड़ सकता। आगे है अभिलेखों में राजाओं और शक्ति संपन्न पुरुषों के बारे में तो जानकारी मिलती है, लेकिन यह जानना खासा मुश्किल है कि साधारण मर्दों और औरतों का जीवन इन राज्यों में कैसा था। बारहवीं शताब्दी की तमिल एक उदाहरण। तो यहाँ पर जितने सदस्यता के लिए जितनी चीज़ें यहाँ पर बताई गई हैं उन्हों उनको आप अच्छे से पढ़ेंगे, क्योंकि इससे CTET में कई तरह के क्वेश्चन पूछे जा चुके हैं। ठीक है, यानी कि सदस्यता ग्रहण करने के लिए क्या क्या योग्यता होनी चाहिए, क्या क्या क्राइटेरिया होने चाहिए, ये सभी चीज़ें हैं। तो इसको एक बार आप लोग अच्छे से पढ़िएगा। अब यहाँ एक उदाहरण दिया गया है, बारहवीं शताब्दी की तमिल कृति पेरियापुरण पुराणम से एक उदाहरण दिया गया है। अडनूर की सरहदों पर फूस की पुरानी छाजनों वाली छोटी झोपड़ियों से अंटा पड़ा पुलाया एक ऐसा समूह जिसे ब्राह्मण और वेल्लाल प्रतिष्ठित समाज के, बा, के बाहर मानते थे। लोग का एक छोटा सा पूर्वा था जिसमें ओछे किस्म के पेशों में लगे खेतिहर मजदूर रहते थे। चमड़े की पट्टियों से घिरे हुए झोपड़ियों के आहतों में छोटे मुर्गे मुर्गियों की झुंड घूमते रहते। तो ये उतना इम्पोर्टेंट नहीं है एग्जाम की दृष्टि से, ठीक है। इसमें एक उदाहरण को दिया गया है, आप चाहें तो वीडियो को पॉज करके पढ़ सकते हैं। अब यहाँ पर दिया गया है कि तांग वंश के युग का चीन, चीन के बारे में यहाँ कुछ बातें दी गई दी गई है।
ठीक है, तो यहाँ पर चीन में तांग राजवंश के तहत एक साम्राज्य स्थापित हुआ जो लगभग 300 वर्षों तक यानी कि सातवीं से दसवीं सदी तक सत्ता में रहा। इसकी राजधानी शियान दुनिया के सबसे बड़े नगरों में से एक थी, जहां तुर्की, ईरानी, भारतीय, जापानी और कोरियाई आया जाया करते थे। तांग साम्राज्य परीक्षा के माध्यम से नियुक्ति की गई नौकरशाही द्वारा प्रशासित होता था। तो तांग साम्राज्य में क्या होता था कि परीक्षा के माध्यम से, है ना, नौकरी वहाँ पर नौकरशाही प्रशासनिक व्यक्तियों को भर्ती किया जाता है। जैसे कि आज के समय में स्टेट पीसीएस, पीएससी, है ना, यूपीएससी आदि के जरिए जो भर्तियां होती, उस तरह की भर्तियां उस समय होती थी। इन परीक्षाओं में हर इच्छुक व्यक्ति बैठ सकता था। अधिकारियों के चयन की यह व्यवस्था कुछ बदलावों के साथ 1911 तक कायम रही। भारतीय उपमहाद्वीप में प्रचलित व्यवस्थाओं से व्यवस्था किस प्रकार भिन्न थी। तो ठीक है, यहाँ पर हमारा चैप्टर यहाँ पर समाप्त होता है। और यहाँ पर कुछ बीज शब्द दिए गए हैं, उनको एक बार पढ़ लीजिए। सामंत, मंदिर, नाडु, सभा, इन सभी का मतलब पाठ को पढ़ के आप लोग जान लीजिएगा। तो यहाँ पर हमारा चैप्टर यहाँ पर समाप्त होता है। ठीक है, तो इस वीडियो को एक बार देखने के बाद आप अपना नोट्स इसमें से देख करके बनाएंगे और दो तीन बार इस वीडियो को देखेंगे, या अगर आपके पास pdf उपलब्ध होगा NCERT का तो आप अपने pdf को भी दो तीन बार पढ़ेंगे। ठीक है, दो तीन बार पढ़ने से क्या होगा कि आपको उनके शब्द और क्या-क्या कहा गया उसमें अच्छी तरह से आपको जानकारी होगी और आपके दिमाग में वो रट जाएंगी। तो आज का चैप्टर यहीं समाप्त होता है, आज की क्लास। अब मिलते हैं अपने नेक्स्ट क्लास में। अगले वीडियो में हम क्लास थ्री कवर करेंगे। ठीक है, तो अगर सेशन पसंद आया होगा तो एक लाइक आप लोग ज़रूर कर दिया करिए, इससे जो है अप्रिसिएशन होता है, इससे और आप लोगों के लिए कंटेंट तैयार करने में और अच्छा लगता है। ठीक है, तो लाइक और शेयर अपने दोस्तों के साथ ज़रूर कर दीजिएगा। अगर चैनल पर नए हैं या फिर अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। अब मिलते हैं फिर से अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।